नमस्कार welcome you world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently हमने देखा है कि पाकिस्तानीज ने बड़े स्केल पर सैमसंग के बिलबोर्ड्स डिस्ट्रॉय कर दिए अपने देश में, और इस पर दुनिया भर में न्यूज़ कवरेज की जा रही है कि कैसे एक साउथ कोरियन कंपनी को टारगेट किया जा रहा है पाकिस्तान में blasphemy के केस के ऊपर। यहाँ पर आप देख पाओगे, इस पे आर्टिकल भी है, protesters vandalise Samsung billboards in Pakistan over insult to prophet. आरोप ये लगा है सैमसंग पे कि इन लोगों ने अपने एक स्टोर में एक ऐसा वाईफाई डिवाइस यूज़ किया जहां पर जो वाईफाई डिवाइस का नाम था, जो आपने देखा होगा काफ़ी बार जब आप एक वाईफाई डिवाइस इंस्टॉल करो तो आप अपने फ़ोन में अगर वाईफाई की ऑप्शन ऑन करते हो तो वहाँ पे आपको वाईफाई डिवाइस का नाम मिलेगा। तो सैमसंग पे आरोप ये लगा है कि इनके स्टोर में जो नाम रखा गया था वाईफाई डिवाइस का, ये ब्लास्फेमस था। यहाँ पर प्रॉफेट मोहम्मद और जो इनके साथी थे उनकी इंसल्ट करी गई है, ऐसा आरोप लगाया है पाकिस्तान के कई लोगों ने सैमसंग पर। और अभी के लिए 27 सैमसंग के जो एम्प्लॉयज़ हैं इनको डिटेन भी कर लिया जा चुका है। सैमसंग ने खुद माफ़ी भी मांगी है, क्योंकि डर अब ये है कि अगर सैमसंग ने माफ़ी ना मांगी या फिर कुछ एक्शन नहीं हुआ, ऑल ओवर पाकिस्तान जो भी सैमसंग के स्टोर्स हैं, जो भी इनके शोरूम हैं, उन पे अटैक बढ़ सकते हैं। ऑलरेडी हमने देखा है कि पाकिस्तान में बॉयकॉट सैमसंग का जो हैशटैग है ये भी कुछ समय के लिए ट्रेंड किया था। तो सिचुएशन अभी के लिए कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। अब ये सब एक ऐसे टाइम में हो रहा है जब पाकिस्तान की सरकार ने अपने लोगों को वार्निंग दी है कि मोबाइल और इंटरनेट सर्विसेज हो सकता है कि शटडाउन करनी पड़े, क्योंकि देश में पावर क्राइसिस चल रहा है। ये वैसे एक अलग टॉपिक है, मगर मैं आपको ये बता रहा हूँ, चाहे इंटरनेट हो या फिर फ़ोन हार्डवेयर, दोनों ही जगह पाकिस्तान को मैसिव प्रॉब्लम आ सकती है in the near future, specially अगर इस तरीके से यहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज को हरास किया जाएगा। Now discuss करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि DRDO, ISRO, L and T defence and Mahindra defence, इनमें से वो कौन सा संगठन है जिसने रिसेंटली कैरी आउट किया है पहला test autonomous flying wing technology demonstrator का? यह है यहाँ पे इसका आर्टिकल। बताइए इसका सबसे पहला टेस्ट किसने कैरी आउट किया है? सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। Now blasphemy के बारे में आप सब लोग जानते होंगे, गॉड या फिर गॉड से रिलेटेड जो फिगर्स हैं उनकी इंसल्ट करना, उनके बारे में अपशब्द बोलना, इसको कहा जाता है blasphemy. Blasphemy हर रिलीजन में आपको अलग अलग डिग्रीज में मिलेगी। कुछ रिलीजन्स हैं जहां पर blasphemy को बहुत ही सीरियसली लिया जाता है। अब दुनिया में अगर हम बात करें कंट्रीज की जहां पर blasphemy करने से मौत की सजा का भी प्रावधान है, तो ये सब देश आपको मिलेंगे यहाँ पर। ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान है ही, उसके अलावा सऊदी अरेबिया है, सोमालिया है। इंटरेस्टिंग बात देखिए, over the years UAE, Oman और आसपास के जो कई देश हैं, इवन इराक, यहाँ पर blasphemy की वजह से जो डेथ सेंटेंस का प्रावधान था ये खत्म कर दिया गया है। बट पांच देश हैं जहां पर blasphemy लॉज बहुत स्ट्रिक्ट हैं और इवन सोसाइटी भी नजर रखती है कि कोई blasphemy तो नहीं कर रहा, और जैसे ही कोई blasphemy करे इंस्टेंटली उस पर अटैक किया जाता है। यूएस रिपोर्ट आई थी 2017 में, वहां पर बताया गया था कि पांच कंट्रीज हैं जहां पर blasphemy लॉज बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो किए जाते हैं, और कोई लॉ फॉलो किया ना जाए, ये लॉ तो प्रॉपरली फॉलो किया जाता है। ये देश है ईरान, पाकिस्तान, यमन, सोमालिया और कतर। पाकिस्तान में रिसेंटली हमने देखा है कि एक श्रीलंकन नेशनल को सड़क पर पीटा गया, फिर उसको जला दिया गया blasphemy की वजह से। अनफॉर्चुनेटली हमने रिसेंटली एक केस उदयपुर में भी देखा, इंडिया में भी हमने देखा कि blasphemy को लेकर किलिंग करी गई है। और अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में सैमसंग जो एक मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन है, बहुत जगह इनके कई बिलबोर्ड्स तोड़ दिए गए। अब यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अभी तक एक्चुअली किसी को पता नहीं है कि सैमसंग ने blasphemy करी कैसे है, कि क्या इनके वाईफाई राउटर का जो नाम था वो ऑफेंसिव था। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर क्यूआर कोड का कुछ इशू था कि जो क्यूआर कोड सैमसंग ने निकाला था वहां पर कुछ प्रॉफिट मोहम्मद के अगेंस्ट था। तो रियलिटी देखिए ये है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, इवन मैं कहूँगा कुछ और कंट्रीज में इस टॉपिक को इतना सीरियसली लिया जाता है कि काफ़ी बार रूमर्स के दम पर ही, कुछ कंफर्म होने से पहले ही लोग सड़कों पे आ जाते हैं और एक्शन लेना स्टार्ट कर देते हैं। और अब देखिए रिपोर्ट्स ये भी आ रही है कि सैमसंग का जो एक्सपीरियंस रहा है पाकिस्तान में, इसकी वजह से हो सकता है कि सैमसंग फ्यूचर में पाकिस्तान में एक वाइंड अप भी कर दे, क्योंकि ऑलरेडी सैमसंग फोन इंपोर्ट तो कर नहीं पा रहा पाकिस्तान में। आपको याद होगा पाकिस्तान की सरकार ने लग्जरी आइटम्स जो हैं उनका इंपोर्ट बैन कर दिया है। अब लग्जरी आइटम्स में ये लोग स्मार्टफोन को भी गिनते हैं, तो बाहर से स्मार्टफोन पाकिस्तान में वैसे नहीं आ रहे। कुछ स्मार्टफोन्स पाकिस्तान में असेंबल करके बनाए जाते थे, अब मोबाइल फ़ोन जो असेंबली होती है पाकिस्तान में, ये भी प्रॉब्लम में आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान के बैंक्स लोन प्रोवाइड नहीं कर पा रहे अपनी लोकल कंपनीज को, ताकि ये कंपनीज रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके पाकिस्तान में कुछ स्मार्टफोन्स बना पाए। तो ऑल टुगेदर आप देखोगे कि पाकिस्तान में आने वाले समय में स्मार्टफोन की कमी पड़ सकती है। और एक मैं कहूँगा स्टार्क डिफरेंस है, जहां पर इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी लगातार ग्रो कर रही है, हमारे यहाँ डिजिटाइजेशन को हम लोग प्रमोट कर रहे हैं। पाकिस्तान में पहली बात तो देखिए स्मार्टफोन की कमी पड़ रही है, उसके अलावा सरकार ने रिसेंटली ये भी कहा है कि जो पावर क्राइसिस चल रहा है पाकिस्तान में, इसकी वजह से हो सकता है कि इनको इंटरनेट शटडाउन करना पड़े। एक्चुअली शटडाउन करना ना पड़े, अपने आप ही हो जाए, क्योंकि इंटरनेट को भी जो मेजर प्लांट सपोर्ट करते हैं वो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। और आप इमेजिन करके देखिए, 21वीं सदी में 2022 में एक देश जहां पर स्मार्टफोन की कमी हो और इंटरनेट शटडाउन हो सकता है पूरे देश में, इकोनॉमिकली मैं आपको बता रहा हूं, इससे एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा डैमेज होगा पाकिस्तान की इकोनॉमी को। ऑलमोस्ट ये कंट्री स्टोनेज की तरफ बढ़ रहा है। अब हालांकि इसके सोल्यूशन के बारे में कई पाकिस्तानी खुद लिख चुके हैं इंटरनेशनल आउटलेट्स में, क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया में ये सब बातें लिख दी तो जेल हो सकती है, बट इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट्स में कई पाकिस्तानी कह चुके हैं कि इवेंचुअली अगर पाकिस्तान को सर्वाइव करना है तो मिलिट्री स्पेंडिंग में कट करना होगा। अगर मिलिट्री का खर्चा ऐसे ही बना रहता है तो ये लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। बट लगता नहीं है कि पाकिस्तान की मिलिट्री, स्पेशली इनकी आर्मी, किसी भी टाइप के बजट कट को अप्रूव करेगी। अब ये सब बातें अपनी जगह है। अब अगर हम वापस आए blasphemy पर, blasphemy को लेकर पाकिस्तान बहुत ज़्यादा प्रेशर में है। आपने काफ़ी बार वैसे सोचा होगा अचानक से पिछले कुछ सालों में ना पाकिस्तान ने फोकस करना स्टार्ट कर दिया है कि माइनॉरिटीज़ की थोड़ी बहुत हम प्रोटेक्शन करेंगे। पहले तो बिल्कुल वो सोचते नहीं थे, और आज भी वैसे अगर हम देखें तो पाकिस्तान की माइनॉरिटीज़ जो हैं उन पे अटैक होते हैं, मगर at least government on paper officially काफ़ी बार कहती है कि हम अपनी माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करेंगे। अब ये भी पाकिस्तान पता ही कहता है क्योंकि प्रेशर है यूरोपियन यूनियन का। यूरोपियन यूनियन पाकिस्तान को एक बहुत ही खास टाइप का स्टेटस प्रोवाइड करता है जिसका नाम है जीएसपी प्लस स्टेटस। इसकी फुल फॉर्म है generalised system of preferences status. इसके अंडर पाकिस्तान के जो एक्सपोर्टर है, मान लो पाकिस्तान में कोई कंपनी है, ये लोग आम एक्सपोर्ट करते हैं, तो इनके आम अगर यूरोपियन यूनियन में जाएंगे तो वहां पर कम टैरिफ लगाया जाएगा और पाकिस्तान के बिजनेसमैन को इससे कुछ लाभ होगा। ये सिस्टम यूरोपियन यूनियन ने स्टार्ट किया था पाकिस्तान जैसी कंट्रीज के लिए कि अगर ये कंट्रीज अपनी माइनॉरिटी को करती है प्रोटेक्ट तो उसके बदले में यूरोपियन यूनियन हेल्प करेगी इनकी गवर्नमेंट को ताकि इनकी गवर्नमेंट ग्रो कर पाए। उसके बदले में यूरोपियन यूनियन हेल्प करेगा पाकिस्तानी कंपनीज की ताकि ये ग्रो कर पाए। तो जो ये जीएसपी प्लस स्टेटस है पाकिस्तान के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आपने देखा होगा काफ़ी बार पाकिस्तान के पीएम, इनके पंजाब के सीएम कह चुके हैं कि बिल्कुल माइनॉरिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन राइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब भी पाकिस्तान से करवाया जा रहा है। अगर यूरोपियन यूनियन का जो ये प्रेशर है ये हट जाए तो रातों रात इनकी सरकार भी माइनॉरिटीज़ के बारे में परवाह करना बंद कर देगी। तो एक तो हमने यहाँ पर बात करी माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करने के बारे में। दूसरा यूरोपियन यूनियन का एक इशू ये भी है कि पाकिस्तान में जो blasphemy लॉज है ना, ये बहुत गलत है, इनको रिमूव करना चाहिए क्योंकि हर साल कई लोग बिना वजह सफ़र करते हैं इन लॉज की वजह से। अब पाकिस्तान की सरकार यहाँ पर बिल्कुल लड़ गई है इस बात को लेकर, ये कह रहे हैं कि ये अपने blasphemy लॉज खत्म नहीं कर सकते, पाकिस्तान के समाज की ही डिमांड है कि ये लॉज बने रहे। तो इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ ये जो टॉपिक है न्यूज़ में रहेगा, हो सकता है कि बाद में इसमें वीडियो भी बनाऊँ मैं कि पाकिस्तान अपना जीएसपी प्लस स्टेटस खो सकता है। This can very much happen, और जिस दिन मैं आपको बता रहा हूँ ये हो गया, this will be a death blow to the Pakistani economy. तो अब देखना ये होगा कि सैमसंग इवेंचुअली क्या एक्शन लेता है। जो ये लोग प्रेशर फेस कर रहे हैं पाकिस्तान में, ये देखते हुए क्या ये लोग पुल आउट कर लेंगे फ्रॉम पाकिस्तान या फिर अपने ऑपरेशंस, अपने स्टोर्स काफ़ी हद तक कम कर देंगे, ये देखना होगा। This will be interesting to see. ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि वो कौन सा संगठन है जिसने पहली बार टेस्ट किया है autonomous flying wing technology demonstrator को। तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन ए डीआरडीओ। यहाँ पर आप देख पाओगे इसका आर्टिकल है DRDO flight test new autonomous flying wing technology demonstrator. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे आईआईटी हो, बैंक हो, तो सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में। कमेंट सेक्शन में आपको मिलेगी ये पिन कमेंट और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc पर और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे UPSC course for 36 month as well. अगर मान लीजिए आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अभी आपके पास टाइम है 2-3 साल का, आराम से upsc की प्रिपरेशन करनी है, तो 36 महीने का जो कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज।
मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.